विल्कम फ्रेंड्स स्वागत हापका आपके अपनी यूट्यूब चैनल दामाथमाजिशन शो में आज के इस वीडियो में हम लोग इस फिगर के अंदर नंबर ओफ ट्रेंगल्स और नंबर ओफ इसक्वार्स काउंट करने का एक ऐसा ट्रिक सिखेंगे जिसका यूज़ करके हमने फिगर ड्रो कर लिया है अब इसके अंदर नंबर ओफ ट्रेंगल्स काउंट कर लिए हमने वोठिक मैं बता हूंगा किस तरह से हमने काउंट किया है उसके बाद नंबर ओफ इसक्वार्स 4 plus 3, 7 यह हमने count कर लिया, वो कैसे किया अब मैं आपको पताने जा रहा हूँ तो यह जो figure है, इस figure के अंदर यह एक box है, इस box को हम यहाँ draw करते हैं, ठीक है, और अब इसके अंदर number of triangles count कर लिते हैं यह 1, 2, 3, 4, ठीक है और उसके बार यह 5 यह यह 7 और यह 8, तो इस एक box के अंदर total 8 triangles हैं तो 8 है, एक box में total कितना है, 4 boxes हैं तो 8 into 4 32 हो गया, ठीक है उसके बाद यह बड़ा वला triangle, एक हुआ फिर यह 2 और यह 3 ठीक है 3 यहां से है, तो 3 उपर से भी होगा 1 2 और फिर यह 3 तो 3 तो 3, 3, 6 हो गया, तो 3 टोजा, 6 और 1 2 तो 1 इंटो 2 2 टोटल हो गया 40 triangles तो टोटल 40 triangles हैं इस figure के अंदर अब number of squares काउंट कर लेते हैं, जो की बहुत ही आसान है तो आप लोग तो देखी रहे होंगे यह बड़ा वाला एक square है और इस तरह का total 4 है तो 1 2 3 4 ठीक है, अब यह वाले squares को काउंट करना है 1 2 और यह 3 तो 4 plus 3 number of squares हो गया, 4 plus 3 यह नि 7 तो टोटल इस figure के अंदर 40 triangles और 7 squares है तो यह आप लोग इस trick का इस्तमाल करके आसानी से ऐसे figures में number of triangles और number of squares count कर सकते हैं बस यह याद रखना है कि जब भी इस तरह का figure बनेगा तो total इसमें 8 triangles होंगे ठीक है तो इस तरह का जैसे figure बनेगा आप इसमें 8 triangles count किये भी नहीं ले सकते हैं क्योंकि हमेशा इसमें 8 triangles होते हैं I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राब करके बेल आइक अंदब आ दें थैंक्स पर वाचिंग